अस्सलाम वालेकुम। अच्छा आज हम ये शेयर करें हमारे पास जो अमेज़न की U S U S A market है ना, हमारे पास उसके प्रोडक्ट हंटिंग के लिए मेन क्राइटेरियाज क्या होंगे? वो टोटल नौ पॉइंट्स हैं जो कि ई कॉमर्स अमेज़न के एक्सपर्ट्स ने ड्राइव उसमें से डिड्यूस किए हैं ड्राइव किए हैं। आज जो नाइन पॉइंट्स को इन डिटेल हम डिस्कस करेंगे कि जब हम प्रोडक्ट हंटिंग कर रहे हैं तो हम कौन, वो कौन कौन से नौ पॉइंट हैं जिन्हें हमने टॉप प्रायोरिटी पर रखना है प्रोडक्ट हंटिंग करते हुए। अगर हमारी प्रोडक्ट वो नाइन क्राइटेरियाज मीट कर रही होगी, फिर हमने उस पर कहना जी ये हमारी प्रोडक्ट सक्सेसफुल होगी। अगर उनमें से कोई एक पॉइंट भी आपकी प्रोडक्ट मीट नहीं ना कर रही तो उसका मतलब है कि जी आपकी वो प्रोडक्ट अमेज़ोन की यूएसए मार्केट में उसके उसके सक्सेस होने के चांसेस जो हैं वो लो हैं। ये नहीं सक्सेस हो नहीं सकती, वो आपकी जो वो प्रोडक्ट है वो सक्सेसफुल डेफिनेटली हो भी सकती है, बट उसके चांसेस ब्राइट नहीं, चांसेस बहुत लो होंगे। और अगर जो हमारे नाइन क्राइटेरिया हैं, सारे इन सारे क्राइटेरियाज का प्रोडक्ट मीट कर रही होगी तो उसका हंड्रेड परसेंट चांस है कि आपकी जो प्रोडक्ट है वो ब्राइट सेलिंग प्रोडक्ट होगी यूएसए मार्केट में। और साथ में मैं आपको ये बता दूँ, मुझे ना अक्सर कमेंट्स या मैसेजेस भी आए थे कि जो है ना आपकी स्लाइड जो आप जिनसे आप ये ट्यूटोरियल बना रहे हैं, ये स्लाइड्स हम भी हमसे शेयर कर दें। तो मैं बता दूँ कि जो है ना हमने अपना एक नया ब्लॉग बना लिया है और सारी स्लाइड हमने उस पर शेयर कर दी हुई हैं। ब्लॉग का जो लिंक है वो हमने नीचे में डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस ब्लॉग को फॉलो भी कर सकते हैं या वहाँ से जाके आप जो हमारी जितनी आपकी स्लाइड्स हैं ये सारी स्लाइड वहाँ जाके आप ले भी सकते हैं ताकि आप अपने पास अपने कंप्लीट नोट्स सेव रख सकें। चलें अब हम चलते हैं प्रोडक्ट हंटिंग क्राइटेरिया के ऊपर। लेकिन जी हमारे हमारे पास टोटल हमारे पास जो है नाइन क्राइटेरियाज हैं यूएसए मार्केट के लिए। अभी हम वन बाय वन डिटेल में देखते हैं कि इनमें क्या क्या क्राइटेरिया किस किस तरह क्राइटेरिया आपके मीट होने चाहिए। जी सबसे पहला क्राइटेरिया आपका है रिव्यूज़ का। इसमें क्या लिखा है जी top ten should have less than six hundred reviews with exception of one और टू ओवर वन थाउजेंड प्लस। इसमें इस, इसका क्या मतलब है कि ये है ना, जब आप ना प्रोडक्ट अपने हंटिंग कर रहे हो ना, जो प्रोडक्ट आप सेल करने जा रहे हैं, जो प्रोडक्ट आपने हंट की है, जब आप उसे अमेज़न स्टोर पर सर्च करते हैं, है ना, जो जो आपका जो टॉप टेन प्रोडक्ट्स अमेज़न आपको शो कर रहा है, उनके पास 600 से कम रिव्यूज़ होने चाहिए। मतलब कि हर मतलब कि 600 रिव्यूज़ पर प्रोडक्ट है ये। कि सेलर नंबर वन पे आ रहा है, टू पे आ रहा है, थ्री पे आ रहा है, फोर पे आ रहा है, आप सबको बारी बारी चेक करना है कि हर सेलर के जो रिव्यूज़ हैं वो लेस देन सिक्स हंड्रेड होने चाहिए। उसमें एक्सेप्शन ये आ सकते हैं आपके किसी भी एक या दो सेलर्स के जो है रिव्यूज़ वो थाउजेंड प्लस होंगे। अब अगर रिव्यू थाउजेंड प्लस होते हैं तो क्या मतलब हो जाएगा, अगर आप देखते हैं कि जी चार पाँच के या तीन चार के जो हैं वो रिव्यूज़ थाउजेंड प्लस में जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि जी वो इसमें डोमिनेंट, वो सारे ब्रांड या सेलर्स इकट्ठे इसमें डोमिनेंसी पे जा रहे हैं और बाकियों की सेलिंग बहुत कम है। तो आपने ये लाजमी देखना है कि एट लीस्ट जो आपके एट सेलर्स हों टॉप टेन में, उनके रिव्यूज़ बिलो सिक्स हंड्रेड हों। उसका मतलब ये होगा कि उनके जो प्रोडक्ट्स उन्होंने सेल के सेल आउट किए हुई हैं Amazon USA पे, वो लेस देन सिक्स हंड्रेड हैं।
नेक्स्ट में जिसमें पॉइंट नंबर टू के हमारे पॉइंट नंबर टू इसका है सर्च वॉल्यूम। उसमें क्या है जी, एग्जैक्ट अबव थर्टी फाइव हंड्रेड। किसका मतलब है कि जब है ना, जब अपने प्रोडक्ट अपनी चेक करनी है अमेजन स्टोर पर जाकर, जब हम अपने इसके वो प्रोडक्ट के टूल से सर्च आउट करते हैं, वहाँ से अपने ये देखना है कि हमारी जो प्रोडक्ट का जो सर्च वॉल्यूम है, जिन जो जिन लोगों ने स्टोर के ऊपर आके वो प्रोडक्ट सर्च की हुई है, जो उनमें से मिनिमम पैंतीस सौ से ज़्यादा लोगों ने वो प्रोडक्ट सर्च की हो। इसका क्या, इसका मतलब क्या होगा कि इसका मतलब ये है कि अगर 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 इस तरह ना कि अगर इस तरह हो रहा है ना कि जब ये प्रोडक्ट है वो पैंतीस सौ ज़्यादा लोगों ने सर्च की है, इसका मतलब ये है कि जब आपका प्रोडक्ट वो ट्रेंडिंग प्रोडक्ट है और लोग उस प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड होते हैं और उस प्रोडक्ट को आके व्यू करते हैं, उसके बारे में सर्च आउट करते हैं अमेजोन के ऊपर। तो जो अगर आपके यही सर्च वॉल्यूम जो है ये पैंतीस सौ थर्टी फाइव हंड्रेड से कम होगा तो उसका ये मतलब है कि जी लोग उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है और ना वो प्रोडक्ट अमेजोन पर ज़्यादा सर्च आउट भी नहीं हो रही। तो उसका क्या मतलब है कि अगर एक प्रोडक्ट अमेजोन पर सर्चिंग उसकी कम है मतलब उसकी सेलिंग डेफिनेटली ही कम होगी। ठीक होगा जी, पॉइंट क्लियर है। अब हम चलते हैं पॉइंट थ्री पे। पॉइंट थ्री पे जी हमारे पास क्या आता है जी, प्राइस, जो हमारी प्राइस रेंज है वो फिफ्टीन डॉलर से फोर्टी डॉलर तक होनी चाहिए। एक्सेप्शन ऑफ टू भी इसमें मेरे साथ मेंशन किया है। उसका क्या मतलब है, अब है ना, आप जो भी चीज़ सेल करने जा रहे हैं, फॉर एग्जांपल कि अगर आप अपना कोई आपके पास हैंड्स फ्री है या आपका फ़ोन डाटा केबल है, चार्जर है, जिस तरह का फॉर एग्जाम्पल कोई फॉर एग्जांपल चलिए हम एग्जांपल ले लेते हैं मोबाइल पाउच की। अगर ना जी आप और आईफोन एक्स या आईफोन इलेवन का मोबाइल पाउच सर्च कर रहे हैं, वो सर्च कर लिया आपने अपने, फिर आपने देखना कि प्राइस रेंज क्या है, क्योंकि प्राइस रेंज की सबसे इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है प्राइस रेंज की कि जब मैंने कोई प्रोडक्ट आप खुद मैन्युफैक्चर तो नहीं है, आपने उस प्रोडक्ट की जिस जिसने भी सेलिंग करनी है, अपने अगर अपने किसी आपको किसी क्लाइंट के साथ एज ए वी ए काम कर रहे हैं, आपने उसे प्रोडक्ट हंट करके देनी है, तो आपने मार्केट में जिसकी प्राइस है वो लास्ट में देखनी है, क्योंकि ये ना हो कि जब आपको प्रोडक्ट वो आपको जो प्रोडक्ट की कॉस्ट है वही आप फॉर एग्जांपल अगर आपको अमेजन वेयर हाउस तक पहुँचाने में आगे डिलीवरी में आपको प्रोडक्ट वो चालीस डॉलर पड़ रही है, तो डेफिनेटली बिलो फोर्टी डॉलर उस प्रोडक्ट पर सेल नहीं करेंगे। इसलिए मेन पॉइंट भी ये भी अपने बड़ा की पॉइंट है ध्यान में रखने के लिए कि जो प्रोडक्ट आपने से देखनी है जिसके बारे में हंटिंग कर रहे हैं उसकी मिनिमम प्राइस जो है fourteen point nine nine dollar हो, ताकि आप मार्केट में इजीली कम्पीट कर सकें। जो आपके प्रोडक्ट के अपने पर्सनल प्रोडक्ट एक्सपेंसेस आ रहे हैं वो आपके इतने हों कि आप प्रोडक्ट को मार्केट में कम्पीट कर सकें अपने कंपेटिटर से जाके। और मैक्सिमम क्या होगा जी, फोर्टी डॉलर आपने देखना है इनिशियली कि जी अगर जो प्रोडक्ट फोर्टी डॉलर से अबव की होती है ना, उनकी सेलिंग बहुत कम होती है। और उसमें मोस्टली क्या होता है कि जो है ना ब्रांड्स में ब्रांड्स की डोमिनेंसी मोस्टली आ जाती होती है। अब देखना जिस बंदे ने फोर्टी डॉलर से प्लस भी नहीं पचास डॉलर, सौ डॉलर, डेढ़ सौ डॉलर चीज़ खरीदनी है, वो डेफिनेटली बंदा सबसे पहले तो ब्रांड को फोकस करेगा कि ये ब्रांड है, इनका मार्केट में अच्छा नाम, अच्छी क्वालिटी चल रही है, मैं इन्हें फोकस करूँ। इसमें क्या होगा, इस तरह अपने दो एक्सेप्शन में देख सकते हैं कि फॉर एग्जांपल अब मैंने आपको एग्जांपल दी है मोबाइल पाउच की। अब एक बंदा मोबाइल पाउच पैंतालीस डॉलर का सेल कर रहा है, एक पचास डॉलर का सेल कर रहा है या सत्तर डॉलर का सेल कर रहा है, और बाकी सारे आपके फिफ्टीन टू फोर्टी की रेंज में आ रहे हैं, तो आप उस प्रोडक्ट को लेके आगे चल सकते हैं, उस पर आप हंटिंग कर सकते हैं। ठीक हो गया जी।
अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पॉइंट नंबर फोर की तरफ। उसमें क्या लिखा हुआ है revenue constituency of top ten above ten thousand dollar exception of two sorry अच्छा अब इसमें क्या, इसमें ये मेंशनड है कि जो है ना, जो आपको है ना, जो टॉप टेन सेलर का जो रिव्यू सॉरी उनका जो रेवेन्यू आ रहा है ना, वो दस हज़ार डॉलर से ऊपर रहना चाहिए। एक्सेप्शन टू मतलब है कि जो है ना, उसमें कोई भी दो सेलर्स ये हो सकते हैं कि जिनका जो है वो रेवेन्यू दस डॉलर से नीचे है, बाकी सबका रेवेन्यू दस दस हज़ार डॉलर से ऊपर होना चाहिए। ये भी जब वो चीज़ रिफ्लेक्ट करेगी कि जो चीज़ हम जो चीज़ आप Amazon USA में सेल करने जा रहे हैं उसकी जो डिमांड है वो उसकी डिमांड एग्जिस्ट कर रही है और लोग उसको परचेज़ भी कर रहे हैं। मतलब कि अमेज़ोन पर उसकी सेलिंग जो है वो अच्छी जा रही है और लोग उस प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हो रहे हैं। इसका ये मतलब होगा कि अगर है ना आपके पास जो टॉप टेन है उन्होंने दस हज़ार डॉलर से अबव की जस्ट सेलिंग की होगी, दस हज़ार डॉलर जो है ना अबव, ये सेलिंग आपको सेलिंग प्राइस बताई हुई है कि जो है ना टॉप टेन की जो है कॉन्स्टिट्यूएंसी वो दस हज़ार डॉलर पर सेलर होनी चाहिए मिनिमम। ठीक हो गया जी, ये पॉइंट क्लियर है। अब नेक्स्ट नंबर पॉइंट नंबर फाइव आता है कि unit sold per month five hundred plus. अब इसमें क्या है कि जी, इसमें यह है कि जी अब है ना, जो भी आप प्रोडक्ट आपने हंट किया, जिस हमने मोबाइल पाउच मोबाइल पाउच लिया था, आपके एक महीने में कम अज़ कम 500 प्लस यूनिट सेल आउट हुए हों। अगर आपके यूनिट्स जो हैं वो बिलो 500 सेल आउट हुए हुए हैं तो उस तरह प्रोडक्ट का हमें कोई फ़ायदा नहीं होगा। उसकी रीज़न क्या है कि जी प्रोडक्ट हमें सेल बहुत कम देगी और अगर हम उसे एफ बी ए कर रहे हैं तो जब अमेज़न के वेयर उसमें पड़ी रहेगी तो हमें उसकी जो है वो स्टोरेज कॉस्ट पड़ती रहेगी और हमें प्रोडक्ट जो रेवेन्यू है वो कम होता रहेगा और ऐसे प्रोडक्ट कभी भी प्रॉफिटेबल नहीं रहती। ठीक है, अब अब नेक्स्ट पॉइंट नंबर सिक्स क्या है जी, Amazon as a seller less than और इक्वल टू थ्री। हाँ, अब इसमें क्या आप देखें ना, अक्सर प्रोडक्ट नीचे लिखे आ रही होती है कि इसका सेलर जो है ये प्रोडक्ट हम लिस्ट हुई हुई है जी, सेल आउट हो रही है और इसका सेलर भी इसका सेलर भी अमेज़न है, मतलब अमेज़न अपनी प्रोडक्ट खुद सेल आउट कर रहा है। आपने वो देखना है कि जी आपके टॉप टेन में मैक्सिमम अगर सेलिंग अमेज़न कर रहा है तो वो नंबर उसकी सिर्फ और सिर्फ तीन प्रोडक्ट्स होनी चाहिए उस चीज़ उस कैटेगरी में। अगर अमेज़न की प्रोडक्ट्स बल्कि थ्री से भी ज़्यादा बेहतर है कि स्टार्ट में ये देखेंगे अमेज़न के प्रोडक्ट दो ही हों तो बेहतर है। अगर अमेज़न के प्रोडक्ट्स आपकी तीन या तीन से क्रॉस कर जाती हैं तो उसका मतलब है कि जी अमेज़ोन वहाँ पे खुद डोमिनेंसी अपनी शो करवाएगा, डेफिनेटली करवाएगा और वो डेफिनेटली यही चाहेगा कि जी मेरी प्रोडक्ट ऊपर है, मेरी प्रोडक्ट की सेलिंग हो और बाकी के प्रोडक्ट्स वो नीचे रहें, क्योंकि अमेज़ोन को अपने रेवेन्यू से कंसर्न है, उसे आपसे कोई ख़ास कंसर्न नहीं होगा। क्योंकि उसको जस्ट आपको जो, जो मैं पहले वीडियो में बताया था कि ई कॉमर्स स्टोर्स के लिए जो मेन फोकस होता है वो होता है कस्टमर्स का, कि लोग आकर आकर उनसे चीज़ें परचेजिंग करें। आपने देखा ना कि सेलर तो हर आपको हर कैटेगरी में बेतहाशा सेलर्स आपको नज़र आ रहे हैं, आठ दस हज़ार पेज नज़र आ रहे होते हैं जो सेलर्स बैठे हुए हैं। अमेज़ोन का सिर्फ ये कंसर्न है कि जी उनके पास बायर आना चाहिए। ठीक हो गया, पॉइंट सिक्स क्लियर है। आप पॉइंट सेवन पे चलते हैं। इसमें लिखा हो जी नो ब्रांड डोमिनेशन।
अच्छा जी, इसमें अब क्या लिखा हुआ है, इसका क्या मतलब है कि जब है ना, जब जब आपने टॉप टेन में देख लिया कि जी की सेलिंग हो रही है, अब उसमें ये ज़रूर है जब आप पॉइंट वन की तरफ दोबारा अगर आप देख लें, लिखा है top ten should have six hundred less than six hundred reviews with exception of one और टू ओवर वन थाउजेंड। अब इसमें ब्रांड में क्या मतलब होता है कि जब आपका एक ब्रांड है उसके पास जी दस हज़ार रिव्यूज़ हैं, उसकी सात आठ सौ प्रोडक्ट्स एक महीने में सेल हो रही हैं, उनका इन कंट्रास्ट जो बाकी उसके सात या आठ के टॉप टेन में आ रहे हैं उनके पास क्या जी उनकी जो मंथली सेल है वो दो चार आठ दस या मैक्सिमम पंद्रह पीस तक जा रही है सबकी मिला के। तो मतलब कि जो आपकी वन थाउजेंड प्लस सेलिंग कर रहा है वो ब्रांड आपको वहाँ पर डोमिनेंट है, मतलब लोग उस लोग कॉन्स्टेंटली उसी ब्रांड को परचेज़ कर रहे हैं और उसी ब्रांड से जाके उसी ब्रांड की सेलिंग हो रही है जस्ट। तो वहाँ पे मतलब होता है ब्रांड डोमिनेशन। आपने वो देखना है कि जितने टॉप टेन सेलर बैठे हैं सबकी जो जो सेलिंग है वो किसी ना किसी लेवल या किसी ना किसी रेशो पे चल रही हो। ये ना हो कि जी सिर्फ एक ही या दो बंदे हैं जिनकी डोमिनेंस जो वहाँ पे जिनकी जितने धड़ाधड़ सेल हो रही हैं और बाकी कोई ख़ास सेलिंग नहीं आ रही। ये चीज़ बड़ी बड़ी फोकस में रखनी है। अब मेरे पास नंबर एट पे क्या आता है कि जी नॉट ट्रेंडी और सीजनल और बैड ट्रेंड्स। इसका क्या मतलब है कि जी अब है ना कि जी आपने कोई ऐसे प्रोडक्ट नहीं वहाँ पर चूज़ कर लेनी जो प्रोडक्ट जस्ट सीजनल हो आपकी, यानी जस्ट या वो सिर्फ सर्दियों के लिए हो या सिर्फ गर्मियों के लिए हो, स्प्रिंग में या ऑटम में, मतलब वो प्रोडक्ट आपकी सीजनल ना हो, वो आपके round the year selling product हो। उसकी फॉर एग्जाम्पल हम दो एग्जाम्पल ले लेते हैं, जो एग्जाम्पल पहले मैंने आपको दी थी। एक तो एग्जाम्पल है इसके mobile pouch, number two example इसके आप ले लें टी शर्ट्स, और नंबर थर्ड एग्जाम्पल इसके आप ले लें ब्लैंकेट्स। अब क्या होगा, जब जो मोबाइल पाउच होंगे ये आपके round the year selling item है जो आपके पूरा साल लोग परचेज़ करते रहते हैं, इसका सीज़न से कोई फ़र्क नहीं या अफेक्ट नहीं पड़ता, वो सर्दियाँ हों गर्मियाँ हों, जिन्होंने लोग मोबाइल पाउच परचेज़ करते ही रहते हैं। अब अगर दूसरे हमारे एग्जाम्पल पाते हैं जो मैं टी शर्ट्स हैं, देखें आप देखें सर्दियों में टी शर्ट्स की सेलिंग कह लेंगे नियर अबाउट ज़ीरो हो जाती है, उनकी सेलिंग होती ही नहीं है क्योंकि वो सर्दियों में लोगों को यूज़ के नहीं होते, उन्हें किसी काम की नहीं, इसलिए उसको वो परचेज़ नहीं करते। इन कंट्रास्ट जो आपके ब्लैंकेट्स हैं, ब्लैंकेट्स की सर्दियों में सेल पीक पे होगी, कुछ सर्दियों की वो प्रोडक्ट है, लोग सर्दियों में उसकी ज़रूरत पड़ती है और सर्दियों में उसकी परचेजिंग होगी। अगर आप गर्मियों में देख लें तो जो आपके मोबाइल पाउच हैं वो तो सेलिंग कॉन्स्टेंटली चलती रहनी है उनकी, कि लोगों ने मोबाइल पाउच लेते रहना, उनको सीज़न से मोबाइल पाउच का कोई लेना देना कोई कंसर्न नहीं है। इन जो टी शर्ट्स आपकी हैं उनकी सेलिंग आपकी पीक पे चली जाएगी और ब्लैंकेट की सेलिंग आपकी अप्रोक्सीमेटली ज़ीरो पे आ जाएगी। तो आपने हमेशा वो प्रोडक्ट देखनी है जो कि सीजनल ना हो और कॉन्स्टेंटली राउंड the year उसकी सेलिंग जा रही हो। और इसमें आगे लिखा ना नो और बैड ट्रेंड्स का मतलब क्या है कि जब आपने देखा जब ये प्रोडक्ट है कि जब आपने देखा कि जी लोगों ने वो प्रोडक्ट मार्केट में लॉन्च हुई है, उसकी सेलिंग बड़ी अच्छी जा रही है। अब क्या जी साल में दो या तीन में ऐसे हैं जिन पर उसकी बड़ी पीक पे सेलिंग आपकी गई है, मतलब कि जी आपकी दो दो हज़ार आठ दस हज़ार प्रोडक्ट पर मंथ में सेल हो गई हैं। उसके जी नेक्स्ट तीन या चार मंथ में क्या हुआ है कि उसकी सेलिंग बहुत नीचे आ गई, सिर्फ सौ दो सौ products per month sell out हो रही हैं। इसका मतलब बैड ट्रेंड का मतलब ये है कि जबकि प्रोडक्ट दो से तीन मंथ बड़ी पीक पे जा रही है, उसके बाद अगले दो तीन माह वो बहुत नीचे आ रही है। ये बैड ट्रेंड्स हैं। आपने इस तरह प्रोडक्ट को भी टच नहीं करना। हमारे पास का लास्ट और नाइन्थ पॉइंट जो है वो क्या है इसका जी कि सी पी आर जो इसका है C P R eight days give eight days giveaways less than six hundred. इसका क्या मतलब है कि जो है ना, जो अपने कस्टमर से रिव्यूज़ लेने के लिए अपने प्रोडक्ट्स उन्हें आपने फ्री में देनी है या उन्हें सस्ती देनी है, वो जो उसकी आपकी गिव अवेज उनकी हैं वो आपकी एक हफ़्ते में 600 से कम होनी चाहिए। इसका क्या मतलब है? अब ये ना कि जब आपने प्रोडक्ट अपनी प्रोडक्ट को ट्रेंडिंग में लाने के लिए, उसकी रैंकिंग उसकी रैंकिंग इंप्रूव करने के लिए, जो अपने रिव्यूज़ लेने के लिए कस्टमर्स को अपने जो प्रोडक्ट्स फ्री में दे रहे हैं, जो बड़ी रिड्यूस्ड कॉस्ट कॉस्ट्स पे दे रहे हैं, आपको उनके गिव अवे जो है वो सिक्स हंड्रेड से लेस होना चाहिए। इसका मतलब है कि जिसमें छः सौ रिव्यूज़ है ना, कि मतलब जो है जो टॉप टेन में जो है ना नंबर पॉइंट पे वन पे दोबारा जाएँ, वो लिखा है ना कि टॉप टेन के छः सौ से कम रिव्यूज़ होने चाहिए। मतलब अगर आप छः सौ प्रोडक्ट्स आप दे रहे हैं तो आपको छः सौ रिव्यू मिल जाएगा और आपकी प्रोडक्ट टॉप टेन में फर्स्ट पेज पे लिस्ट हो जाएगी, वहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएगी कस्टमर्स को। तो अब ये है कि जी जब है ना अपने प्रोडक्ट अपनी लिस्ट उसको आपने रैंकिंग अप अप कर करके उसे उस पर रैंकिंग अपने अप करके उसे फर्स्ट पेज पे लेके आना है, तो आपको एक हफ्ते में मैक्सिमम 600 से कम ही सीपीआर आपके लिए वैल्यू होनी चाहिए, फिर ही आप मार्केट में सर्वाइव कर सकेंगे या अपने प्रोडक्ट को आप ट्रेंडिंग सेलिंग में ला सकेंगे। तो जी ये हमारे टोटल हमारे नाइन क्राइटेरिया है यूएसए मार्केट के अमेज़ोन के लिए सेलिंग के product hunting के सेलिंग के लिए। तो अगर आपके इस बारे में कोई भी क्वेश्चन हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, तो उस बारे में इंशाल्लाह मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा फ़ौरन हो सके तो। हाँ, जो है ना जो नाइन के नाइन जो पॉइंट्स हैं ये हमारे Blogger के ऊपर लिस्ट हो गए हुए हैं, वहाँ पे इसके वहाँ के ऊपर हमने कंप्लीट इसको पोस्ट कर दिया हुआ है। अगर आपने अपने पास लिख के सेव करना चाह रहे हैं तो हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मैंने दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप इन्हें सर्च कर सकते हैं।